Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा अपडेट क्या है। अपडेट आया है high court of Punjab and Haryana at Chandigarh. इसमें एक पोस्ट क्लर्क के लिए एडवर्टाइजमेंट मांगा गया है। ऑनलाइन एप्लीकेशन आप स्टार्ट कर सकते हैं, चौबीस तारीख से ऑलरेडी ये स्टार्ट हो चुकी हैं। और इसका लास्ट डेट की बात करें तो ये सत्रह दो सॉरी सत्रह तीन के रात्रि के बारह बजे तक इसे अप्लाई आप लोग कर पाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले चूँकि आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इस तरह के अपडेट पाने के लिए। ठीक है, फिलहाल इसमें देख लेते हैं टोटल पोस्ट की बात करें तो एक सौ सत्तावन सीट इसमें आया है, जो कि थोड़ा बहुत घट बढ़ सकता है, ये पॉलिसी है अपना सभी का। लास्ट डेट की बात करें तो हमने बताया ही सत्रह तीन दो हज़ार तेईस। इसमें क्लर्क के अगर कैटेगरी वाइज सीट देखें टोटल तो हमने बताया एक सौ सत्तावन, लेकिन कैटेगरी वाइज अगर देखा जाए तो जनरल का एक सौ नौ और बी सी एस टी और एस टी का एक चौदह सीट इसमें अवेलेबल है, ई एस एम का बीस सीट है। इसी प्रकार से कुछ पी डब्ल्यू डी का भी है साथ साथ। ठीक है, अब इसमें बताया जा रहा है, जैसे कि मैंने बताया कि थोड़े बहुत इंक्रीज और डिक्रीज हो सकते हैं, वैकेंसी पे डिपेंड करता है। एज लिमिट की बात करें तो इसका एज मिनिमम रखा गया है अट्ठारह ईयर और मैक्सिमम तीस ईयर, और ये मेंशन किया जाएगा सत्रह तीन दो हज़ार तेईस के अनुसार। ठीक है, अब इसमें रेज एज रिलैक्सेशन तो होता ही है, तो S C S T B C के लिए Punjab Haryana at U T Chandigarh के लिए तीन ईयर, इसी तरह से डिसेबिलिटी के लिए दस ईयर भी इसमें एज रिलैक्सेशन दिया गया है, और एक्स सर्विसमैन को भी तीन ईयर का प्लस में दिया गया है। आगे और देख लेते हैं इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट दे रखा है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो मिनिमम क्वालिफिकेशन पोस्ट क्लर्क के लिए बैचलर ऑफ आर्ट, कॉमर्स और साइंस किसी भी स्ट्रीम में है या एनी अदर डिग्री में आपका अगर ग्रेजुएशन है तो आप इसे आसानी से भर पाएंगे। ठीक है, बाकी बात ये थोड़ा सा प्रोफेंसी के लिए मांगा रहा मांग मांगा जा रहा है कंप्यूटर के लिए। ठीक है, ऑपरेशन, तो इसमें स्पीड वगैरह की जांच की जाती है, तो इसको भी ध्यान में दे देख लीजिएगा। बाकी बात यहाँ पे लास्ट डेट दे रखा है। अब इसमें बताया जा रहा है कि मैट्रिकुलेशन में हिंदी और पंजाबी आपका कोई एक सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। आगे देख लेते हैं, ये तो लास्ट डेट हमने देख देख लिया ही है।
अब इसमें फ़ी वगैरह का देख लेते हैं कि ऑनलाइन फ़ी में कितना आ, पैसा लगता है। तो ये जनरल ओबीसी एससी एसटी के लिए 500 रखा गया है, ठीक है, एग्जामिनेशन फ़ी। और इसी तरह एससी एसटी चंडीगढ़ के लिए, ठीक है, Punjab एंड HARYANA चंडीगढ़ के लिए ये भी पाँच सौ और ढाई सौ रखा गया है, ठीक है। यहाँ पे डिसेबिलिटी के लिए पाँच सौ रखा गया है ऑनलाइन, और एग्जामिनेशन फ़ी ढाई सौ रुपये रखा गया है। और एक्स सर्विसमैन के लिए भी पाँच सौ और यहाँ पे ढाई सौ रुपया रखा गया है। रिजर्वेशन की बात करें तो benefit S C S T B C reservation and fee relaxation in requirement to the post clerk shall be available only who have got a SC ST BC certificate issued by Punjab and Haryana UT administration Chandigarh के अनुसार होना ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, बाकी बात ये नहीं होने पे आपको जनरल में काउंट किया जाएगा। इसमें जनरल इंट्रैक्शन की बात करें तो इसमें बताया जा रहा है कि आपके पास अगर बीसी वगैरह है तो क्रीमी लेयर तो होना ज़रूरी है, ये तो रिजर्वेशन के लिए हो गया। अब इसका सिलेबस देख लेते हैं। बात करें तो मोड ऑफ सिलेक्शन की, तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप एक एग्ज़ाम कराया जाएगा, ठीक है। उसी के ये 200 मार्क्स के रहेंगे, जो कि 200 ऑब्जेक्टिव भी रहेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे। अगर इसके सिलेबस की बात करें तो general knowledge, numerical ability, general English, reasoning, इसी तरह से एप्टीट्यूड, जनरल इंटेलिजेंस और जनरल अवेयरनेस, ठीक है, जो कि दो आवर्स आप लोग को दिया जाएगा। Every correct answer candidate will be one marks, ठीक है। For every wrong answer zero point two five marks, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे निगेटिव भी है जीरो पॉइंट टू फाइव यानी वन बाई फोर्थ, इसको ध्यान में रखिएगा। अब और इसमें देख लेते हैं, इसमें शॉर्ट लिस्टेड होने के लिए होने के बाद मेन रिटन एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाएगा, जिसका सब्जेक्ट वो जो कि सब्जेक्टिव होगा, ठीक है। इसका सब्जेक्ट भी नीचे दे रखा है, तो आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा, ठीक है। इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन डेढ़ सौ मार्क्स के रहेंगे और जनरल नॉलेज डे पचास रहेंगे। इसी प्रकार से राइटिंग स्किल के भी पचास क्वेश्चंस रहेंगे, पचास मार्क्स के रहेंगे सॉरी। और हिंदी देवनागरी स्क्रिप्ट में या पंजाबी में गुरु गुरमुखी के लिए पचास नंबर दिए जाएंगे, ठीक है।
अब इसमें बेसिकली बताया जा रहा है कि अगर एक से ज़्यादा शिफ्ट में होती है तो यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया को अपनाया जाएगा, जिसका ये यहाँ पे पैरामीटर दे रखा है, तो इसके अनुसार नॉर्मलाइजेशन होगा। एडमिट कार्ड के लिए आप साइट को विजिट करते रहें और जब भी इसका कोई अपडेट आता है तो मैं सबसे पहले आप लोग को वीडियो बना दूंगा, तो आप लोग परेशान मत होइएगा। इसके बाद इसमें टेस्ट सेंटर की बात करें तो test centre North India depending on under number of applicant, अगर ज़्यादा ज़्यादा ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है तो फिर उस पर डिपेंड करता है कि उसको सेंटर को कहाँ दिया जाएगा, ठीक है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो यहाँ पे एक टेंटेटिव डेट दे रखा है मई जून 2023 में, तो आप इसे भी ध्यान में रखिएगा। बाकी बात इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है और कोई विशेष इसमें बात है नहीं। यहाँ पे नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट वगैरह के बारे में दे रखा है। तो इसी तरह के मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद।